नमस्कार, मैं हूं MR STOCK. तो दोस्तों, इन्वेस्टर ने रेलवे से जुड़ी जिन कंपनियों के शेयरों में दिलचस्पी दिखाई है उनमें R V N L भी शामिल है। दरअसल रेल के इंफ्रास्ट्रक्चर में भारी निवेश और रेल सेवाओं को फायदेमंद बनाने की सरकार की कोशिशों की वजह से रेलवे से जुड़े शेयरों में दिलचस्पी बढ़ी है। दोस्तों, सरकार रेलवे में माल ढुलाई के लिए नई लाइन बना रही है और मौजूदा सिंगल लाइनों को डबल किया जा रहा है। वहीं इलेक्ट्रिफिकेशन पर काफ़ी ज़्यादा जोर दिया जा रहा है और इससे रेलवे से जुड़ी कंपनियों को काफ़ी ऑर्डर मिल रहे हैं। हालांकि दोस्तों, रेलवे के सेक्टर में भारी इन्वेस्टमेंट के बावजूद R V N L का परफॉर्मेंस अच्छा नहीं रहा है। मार्च तिमाही में कंपनी का कंसोलिडेटेड रेवेन्यू साल दर साल आधार पर यानी कि ईयर ऑन ईयर बेसिस पर ग्यारह परसेंट गिरकर पाँच हज़ार सात सौ उन्नीस करोड़ रुपये रहा। वहीं नेट प्रॉफिट पाँच परसेंट घटकर तीन सौ साठ करोड़ रुपये रहा। वहीं अगर हम एबिटा की बात करें तो EBITDA year on year basis पर आठ परसेंट गिर गया है। दोस्तों, एबिटा मार्जिन अभी के समय में छह पॉइंट पाँच परसेंट रहा है। बता दें कि एक साल पहले ये छह पॉइंट तीन परसेंट था। दोस्तों, एक्सपर्ट का कहना है कि कंपनी के नेट प्रॉफिट में गिरावट की कई वजह है। इसमें मटेरियल और सर्विसेज की ज़्यादा कॉस्ट, प्रोजेक्ट पर चल रहे काम में देरी और सरकार से पेमेंट मिलने में देरी शामिल है। दोस्तों, मज़ेदार बात यह है कि कंपनी के शेयरों में डोमेस्टिक ऑर्गेनाइजेशन इन्वेस्टमेंट और पब्लिक शेयर होल्डर जून दो हज़ार बीस से लगातार अपनी हिस्सेदारी बढ़ा रहे हैं। बता दें कि तब से ये शेयर पाँच सौ परसेंट चढ़ चुका है। दोस्तों, वैल्यूएशन के लिहाज से देखा जाए तो R V N L का शेयर महंगा है। दोस्तों, कंपनी का पी आई सात पॉइंट छह गुना है। ये कॉम्पिटिटर कंपनियों के पी आई के मुकाबले ज़्यादा है। दोस्तों, कंपनी के शेयर यानी कि R V N L के शेयर उसके बुक वैल्यू से एक पॉइंट पाँच गुना प्रीमियम पर कारोबार कर रहे हैं। बता दें कि कंपनी के शानदार ऑर्डर बुक को देखते हुए ये प्रीमियम सही लगता है। दोस्तों, कंपनी के ऑर्डर बुक पचपन हज़ार करोड़ रुपए से भी ज़्यादा है। इसमें से छत्तीस हज़ार करोड़ रुपए का ऑर्डर रेलवे से मिला है। वहीं कंपनी ने बीस हज़ार करोड़ रुपए के ऑर्डर बोली लगाकर हासिल किए हैं। एनालिस्ट का कहना है कि इस ऑर्डर बुक की वजह से अगले कुछ सालों तक कंपनी की कमाई को लेकर तस्वीर साफ है। दोस्तों, इस कंपनी के शेयर में इन्वेस्ट करना काफ़ी सही हो सकता है क्योंकि आने वाले समय में रेलवे में काफ़ी ज़्यादा विकास होने वाला है। हालांकि आप कमेंट करके बताइए कि आपको इस कंपनी के शेयर में कितने का प्रॉफिट या फिर कितने का लॉस हो रहा है। दोस्तों, अगर आपको जानना है कि कौन से कंपनी का शेयर कब बाय करना है या फिर कौन से कंपनी का शेयर कब सेल करना है तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल को फॉलो कर सकते हैं। तो दोस्तों, ये तो कुछ अपडेट R V N L के शेयर को लेकर। इस वीडियो में फिलहाल इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।